हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मारोक्स यूटूब चैनल, फार्मारोक्स के यूटूब एज्जू किसनल चैनल में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में हम डीटेल में स्टडी करेंगे ओफलोक्स यूटूब चैनल मेडिसिन के बारे में और जानेंगे उसके बेजिक यूट के बारे में साथ ही हम करेंगे उसके detail फार्मकलोजिकल स्टडी और जानेंगे कि ये medicine किस तरह से अपना काम करता है उसके side effects वगरा क्या होते है contraindications क्या होते है तो सभी को जानते हैं detail में ये video lecture के अंदर तो यहाँ पे आप जो title slide के अंदर जो देख रहे है तो ओफ लोकजासिन जो है एक antibiotic medicine है और ये जो है वो बहुत सरे अलग-अलग bacterial infections को treat करने के लिए यूज किया जाता है तो जानते हैं detail में उसके बारे में तो एक्सपर लेक्चर बाया मरसर और सिस्टम प्रॉफेसर और फाउंडर और फार्मरोग्स तेंक यू फर बी इन 2.7 लेक फेमिली और फार्मरोग के साथ एक्सेस करिए study material test series and video lecture फार्मरोग्स के आप उपर तो एंडरोड यूजर एंडरोड यूजर आप डाउनलोड करेंगे आईफ़न यूजर अप स्टोर से लिंक आपको description box के अंदर मिल जाएगी तो ओफलोग्जासिन जो medicine है वो antibiotic medicine कहा जाता है और ये बहुत सरे bacterial infections क को treat करने के लिए use किया जाता है pharmacologically हम देखे तो ये जो है वो medication fluoroclinolone class का medication कहा जाता है कि जिसको sort में FQ जो है वो लिखा जाता है कि fluoroclinolone और काफी popular medicine है ये अलग-अलग जो antibiotic होते हैं उसमें से और ये fluoroclinolone के अंदर first generation fluoroclinolone कहा जाता है और बहुत सारे bacteria के सामने उसकी antibacterial actions जो है वो देखने को मिलती है और ये जो bacteria की जो growth होती है उसको अठकाता है और अपनी pharmacological action देता है तो it work by stopping the growth of bacteria in person who taking it कि जो भी लोग उसको लेते है तो उनके body के अंदर जो भी bacterial infection हुआ होता है तो उसको cure करने में ये ophloxacin जो है वो help करता है तो उसके basic use हम समझे तो कौन से अलग अलग infections को treat करने के लिए ophloxacin यूज किया जाता है तो एक है pneumonia and lung infections कि जो respiratory tract related infections होते है और उसमें भी lungs के अंदर जो infections फैलते है जैसे कि pneumonia वगेरा होता है तो उसके इलाज में भी ophloxacin जो है वो यूज किया जाता है फिर skin related infections होते है उसमें भी ophloxacin यूज की जाती है फिर जो bladder का infection होता है कि urinary tract के अंदर जो bladder infection के अंदर होता है कि यहाँ पे आप जो यह bladder देख रहे है फिर यह ureator का portion ती यह जो bladder की wall आप देख रहे है ओपनिंग ऑफ ureator देख रहे तो यहाँ पे आप देख सक पे infection जो है फिला सकते है तो bladder से जो है इंफेक्शन यूरेटर कीड्नी तक भी पहुँच सकता है तो इसका जो है वो proper इलाज करना जरूरी है तो ophloxacin जो है प्रिस्क्रेब की जाती है कि जब bladder के infections होते हैं फिर infections of reproductive organs कि male और female दोनों के अंदर जो reproductive organs से उनके infections के अंदर भी use किया जाता है ophlox को फिर जो prostate की जो हम बात करते हैं कि जो reproductive gland है prostate gland जो कहा जाता है उसके infection के अंदर भी use की जाती है और जो urinary tract infections के अंदर भी ये medicines को prescribe की जाती है तो ये है उसके basic uses की कौन से अलग-अलग medical conditions में ophloxacin यूज किया जाता है अब जानते हैं उसके अलग-अलग doses form तो ophloxacin जो है वो tablet doses form में available है कि यहापे आप देख सकते है कि ophlox 200 करके उसके काफी famous brand है कि जो sipla उसका manufacture है आप देख सकते है कि ophloxacin के tablet 200 mg की strength के अंदर फिर ophloxacin के iron ear drops भी available है ophlox करके तो यह भी sipla का है और product है यह से बहुत सारे अलग-अलग pharma companies भी ophloxacin के iron ear drops बनाता है उसी तरह से आप देख सकते है तो उसका parental IV infusions भी आप यहाँ पे देख सकते है कि जो single dose container रहता है और intravenous use के लिए ही होता है तो ophloxacin का आपको infusion भी मिल जाएगा मतलब कि tablet doses form भी available है और parental भी available है और ophthalmic doses form भी ophloxacin का available है तो उसके हम eye drops के बारे में समझे तो ophloxacin के जो eye drops होते हैं वो conjunctivitis के treatment के लिए prescribe किये जाते हैं कि जिसको हम कहते है pink eye कि आपे यह वाले diagram के अंदर जो आप देख रहे हैं first वाले this one तो यह है conjunctivitis के condition कि जिसको हम कहते है pink eye second जो है ulcers of cornea तो यह जो second diagram के अंदर आप देख सकते हैं यह सब conditions की जब ulcer जैसी condition form होती है cornea के अंदर राखो के तो उस वक्त भी ophloxacin के जो ophthalmic eye drops जो है ophthalmic solution जो है वोसका use किया जाता तो यहाँ पर आप देख सकते हैं off low state करके ophthalmic solution की जो 10 ml की strength में हो और यह medications रहते हैं rx only तो अच्छे से ophthalmologist को या फिर eye specialist को दिखाने के बाद यह ophloxacin के eye drops जो है वो use किये जा सकते हैं कि conjunctivitis and ulcer of cornea के अंदर तो यह होगा यह ophthalmic use of loxacin का अब आपने जाना होगा कि of loxacin जो है वो combination में कई बार use किया जाता है ornidazol के साथ तो of loxacin भी antibiotic है ornidazol भी antibiotic है तो दोनों का जो combination है वो अलग अलग bacterial and parasite के infections के अंदर use किया जाता है जैसे कि किसी को acute diarrhea है तो उसके इलाज में यहाँ पर आप देखो रैंबेक्स का यह जो product है on off oz करके तो यह जो है वो acute diarrhea के treatment में use किया जाके जिसके अंदर of loxacin and ornidazol दोनों जो है वो present है कि of loxacin जो है उसके अंदर है 200 mg के अंदर रहता है और यहाँ पर आप देखो तो ornidazol की strength जो लिखी है वो है around 500 mg तो यह जो combination होता है वो acute diarrhea के treatment के अंदर यह combination जो है वो use किया जता है अब हम जाने तो of loxacin के जो injection है कि IV injections जो आता है कि यहाँ पर आप देख सकते कि 200 mg per 100 ml के यह जो 100 ml का IV infusion जो आप देख रहे तो जिसके अंदर medication जो रहती है वो 200 mg जितना medication उसके अंदर रहता है और यह slowly जो है वो patient को दिया जता है 60 मिनिट तक यह bottle रहे उस तरह से यह लगाया जता है every 12 hours treatment therapy usually minimum 3 days to maximum 10 days से तीन से लेकर 10 तीन तक पेशन की जो है वो treatment चलती है जो infusion यूस कर रहे है intravenous तो जो loading starting dose होता है वो रहता है usually 200 से लेकर 400 mg डेली once a day खासकर कि जो loading starting dose जो है वो 200 से लेकर 400 mg के अंदर रहेगा फिर जैसे treatment स्टार्ट हो जाती है और जो maintenance dose होता है वो रहेगा खासकर 100 mg से लेकर 200 mg पर day कि आप यह जो tablet देख सकते है ओफ्लोक्जसें 200 mg तो यह जो है वो usually खासकर दिन में एक ही बार लेना जो है वो सही रहता है खासकर कि जो उसका maintenance dose रहता है और यह जो है वो खासकर as per the direction of physician ही use करना चाहिए because self medication उसका करना dangerous हो सकता है because यह antibiotic medication से prescription based drug है यह आप आप देख सकते हैं कि यह Rx only medications रहते हैं और साथ ही उसके अलग-अलग जो side effects भी होते हैं कि जो हम आगे समझेंगे तो उसके करन जो है वो proper direction के साथ ही use करना चाहिए under the medical supervision आप जानते हैं उसके mechanism के किस तरह से यह Ophloxacin जो है वो काम करता है तो Ophloxacin जो क्या करता है तो topo isomerase 2 जो enzymes होते हैं उसकी activity को जो है वो inhibit करता है जिसके करन जो भी bacteria होते हैं उनकी death हो जाती है तो यह होने का जो reason है कि यह जो enzyme जो है जरूरी है necessary है to separate the bacterial DNA कि bacteria का जो genetic material है DNA तो उसके separation के लिए यह वाले enzyme का होना जरूरी है कि जिसको कहा जता है topo isomerase 2 अब Ophloxacin क्या करती है यह enzyme की जो activity है उसको completely inhibit कर देता है जिसके करन क्या हो जता है enzymes हो जाते हैं disabled और disabled enzyme जो है वो आगे यह DNA के separation के process नहीं कर पाते अब genetic material जो है उसका separation नहों होने के कारण आगे जो cell है वो proper develop नहीं हो पाता और आगे जाके उसकी death हो जाती है तो उस तरह से जितने भी bacterial cell जो आपकी body के अंदर present होते है वो दिरे दिरे जो है वो कम होते जाते कि अब जानते हैं उसके कुछ common side effect तो nausea हो सकता है उसके बाद vomiting, diarrhea, stomach pain होना, constipation, change in ability to taste the food कि जब आप कुछ खाना खाते है तो उसका जो टेस्ट की जो ability के टेस्ट जो आप परक सकते है वो ability जो है आपके change हो जाती है, कम हो जाती है कई बार भूख कम हो जाती कि जिसको हो कहते है loss of appetite तो यह है कुछ उसके common side effect यहाप आप खास द्यान रखे of loxacens के यह common side effect है बट इसके कुछ ऐसे serious side effects भी है तो गर आप यह serious side effect आपको होती है तो तुरंद medicines लेना जो है वो stop करना चाहिए और तुरंद आपके doctor या फिर pharmacist को contact करना चाहिए तो stop taking medicine if you feel the following symptoms are as a side effect of of loxacen तो सबसे पहला symptom जो है वो है fanting कि जिसको कहा जाता है loss of consciousness मतलब कि अच्चानक से चक कर आके आप जो गिर पड़ते हैं तो ये condition को हम खहते हैं fanting तो consciousness अच्चानक से चली जाती है और आप जो है वो गिर जाते हैं ऐसी condition produce होती है ये medications लेने के बाद तो तुरंद ओफ lox को लेना बन कर दे second आपको ऐसा फिल होता है कि breathing करने में difficulty हो रहे है swallowing में difficulty हो रहे कि इस तरा से breathing आपके sore हो रहे है breathing में problem हो रहा है swelling करने में problem हो रहे है आपको to swallowing वगएरा में problem होती है तो तुरंद ये medicines बन कर दे तिसरी condition आपको swelling हो रहे है मतलब कि आप sujan हो रही है खास समझे swelling मतलब कि जो आप कुछ भी खाना खाते है पाने पीते तो swallow करते है उसमें difficulty हो रही है तो भी आपको यह नहीं लेना है फिर swelling मतलब कि sujan हो जाती है कहाँ पे sujan होती है तो eyes के उपर आपको सुजन देखने को मिलती है आपके फेस उपर सुजन माउथ लिप्स का जो पोर्षन है टंग मनलब के आपकी जीब का पोर्षन थ्रॉट में आपको स्वेलिंग देखने को मिल रही है आपके हैंड फीड मनलब की हाथ फेर एंकल का जो पूर्शन है लोवर लेक्स वगराग पर समझो कि आपको सुजन देखने को मिलती है ओफ लॉक्जासिंस लेने के बाद तो तुरंट लेना उसको बंद कर दे and sudden pain in chest stomach और back, back pain जिसा आपको feel होता है, chest के अंदर pain होता है stomach pain जिसा होता है तो ऐसे condition में भी ओफ लॉक्जासिंस यूज ना करे because कुछ लोगों के अंदर ये serious side effects जो है वो देखने को मिलती है कि जब वो ओफ लॉक्जासिंस को use करते हैं, तो सभी cases के अंदर ऐसा नहीं होता बड़ समझे कि किसी को भी ऐसा feel होता है कि ओफ लॉक्जासिंस लेने के बाद ये कुछ side effects उनके अंदर देखने को मिल रही है तो तुरंत उसको बंद करें और उसके दिसरे जो alternative antibiotic होते हैं वो आप use कर सकते हैं as per the direction of your physician और pharmacist अब जानते हैं उसके contraindications कि कौनसे लोगों को ये use नहीं करनी है तो अगर आपको diarrhea हुआ है और diarrhea होने का reason है Clostridium difficile bacteria तो ओफ लॉक्जासिं को use ना करें second आपको diabetes है और साथी आपका blood sugar level काफी काम रहता है तो भी आपको ओफ लॉक्जासिं को avoid करनी है फिर low amount of potassium in the blood ऐसे condition में भी avoid करें फिर low seizures result कि आपको seizures की conditions रहती है तो भी use ना करें lungs, kidney या फिर heart transplant किये हुए आप patient है कि कुछ ऐसे लगोगी थे कि जिसके अंदर heart transplant क्या होता है kidney या फिर lungs तो वो लोग भी ओफ लॉक्जासिंस को use ना करें फिर जो peripheral neuropathy के patients होते है ऐसे conditions की जिसके अंदर जो neurons होती है nerves होती है legs के अंदर वहाँ पे काफी painful conditions आपको feel होती है तो वो लोग भी ओफ लॉक्जासिंस यूज ना करें और severe liver disease वाले patient भी ओफ लॉक्ज को यूज ना करें तो यह थे उसके contraindications तो यह था हमारा special video lecture about the ओफ लॉक्जासिं तो फार्मरोक्स के जो lectures not होते है वो फार्मरोक्स के आप उपर access कर सकते है तो download करें आप फार्मरोक्स की जो android application आप download कर पाऊगे as well as apple iphone app store से भी उसको download कर पाएंगे link आपको description box के अंदर मिल जाएगी तो फार्मरोक्स की आप को और access करें study material stage series and a video lecture तो android user android app download कर आप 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 से link आपको description box में मिल जाएगी good luck and all the best